हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. दोस्तों, आज की सब्ज़ी जो बना रहे हैं ना, बहुत कम लोग बनाने लगे हैं। बड़े शहरों में तो ये सब्ज़ी बनाते ही नहीं है लोग, शक्ल देख के ही सब्ज़ी की भाग जाते हैं। देखिए कितनी बनने के बाद कितनी लजीज लग रही है और बनानी बहुत आसान होती है। इतनी अच्छी सब्ज़ी जो फ़ायदों से भरपूर है, इसे ज़रूर बनाना चाहिए। गुणों से भरी सब्ज़ी है जिमीकंद की, जिसे सूरन कहते हैं, यैम भी कहते हैं। दोस्तों, इसकी सब्ज़ी पकाएंगे हम। लोग ना इसकी शक्ल देखकर भाग जाते हैं, ख़रीदते नहीं हैं मार्केट से, लेकिन इसे बनाने के बाद जो इसका स्वाद आता है ना, और इसको बनाना आसान भी होता है। देखिए आपको इस तरह से गोल मिलता है, मिट्टी के अंदर दबकर ये सब्ज़ी मिलती है, एक तरह का कंदमूल है ये। इसे पकाने के लिए दोस्तों इस तरीके से आप पहले इसे काट लीजिए और काटने के बाद इसके आप छिलके को उतार लीजिए। बहुत मिट्टी लगी होती है, अच्छे से धो लेंगे। तो आप इसका इस तरीके से छिलका उतारिए, बहुत प्यार से उतर जाएगा, क्योंकि जो अंदर का, जो इसके अंदर जो ये गूदा है, जो पीसीज हैं, जो अंदर का हम पल्प इस्तेमाल करेंगे, जो अंदर का फ्रूट वाला पार्ट है, वो खाने में बहुत लजीज होता है। इसके फ्लेवर्स बहुत ही अच्छे होते हैं। जब हम इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छे से पकाते हैं ना, बहुत ही अच्छी बनती है। बस इसके आप इस तरीके से टुकड़े निकाल लीजिए और इसके बाद हम इसे धो लेंगे। देखिए अच्छे से मैंने जिमीकंद को छीला, काटा और बहुत अच्छे से धो लिया और इसे पोंछ भी लिया है ताकि पानी ना रहे, क्योंकि अब हम इसे फ्राई करेंगे। दोस्तों इसे अब हम फ्राई करके पकाएंगे और ये जो ये डल है, जो ये सब्ज़ी है, बहुत स्वादिष्ट बनेगी। आप एक बार बनाएंगे तो आपका बार बार बनाने का मन करेगा। अगर आप वेजिटेरियन हैं और आप गेस्ट के लिए कुछ अच्छा पकाना चाहते हैं, कुछ डिफरेंट बनाना चाहते हैं, तो ये बहुत अच्छी रेसिपी है। आप क्या करें, जिमीकंद को इस तरह से पहले टुकड़ों में काटने के बाद तेल में फ्राई कर लीजिए। बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना, हल्का इसका रंग बदलेगा तो हम इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर रहे हैं। अगर आपको लगे तेल ठंडा हो रहा है तो आंच को तेज करके अच्छे से फ्राई कीजिए। अगर आप नॉन वेजिटेरियन भी हैं तो भी आपको ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगेगी। देखिए जिमीकंद के टुकड़ों को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। इसे सूरन भी कहते हैं कुछ लोग, और भी काफ़ी नाम होंगे, मुझे यही दो नाम मालूम है। और इसे मैंने अच्छे से टुकड़ों में काटा है और फिर मैंने इसे धोने के बाद, पहुंचने के बाद इसे डीप फ्राई कर लिया ऑयल में। इसे ऑयल को हम बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं और सब्जियों को पकाने में। और देखिए एक्सेस ऑयल जो है आप पेपर पर किसी निकाल लीजिए, निकल जाएगा तो सब्जी ऑयल भी नहीं रहेगी। जिमीकंद को मैंने फ्राई करके एक तरफ रख लिया। अब इसका मसाला बना रहे हैं। इसके लिए दो बड़े प्याज, थोड़ा लहसुन अदरक लिया है और तीन टमाटर जिन्हें मिक्सी में पीसूंगी। अदरक लहसुन प्याज को मैं बारीक काट कर इस्तेमाल करूंगी। तो देखिए प्रेशर कुकर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो कढ़ाई में भी पका सकते हैं। तो मैंने इसमें ऑयल और थोड़ा तेज पत्ता ऐड किया है। प्रेशर कुकर में थोड़ा तेल लिया है, उसमें तेज पत्ते दो छोटे से डालें और ये जो मैंने प्याज लिया था, अदरक और लहसुन लिया था, मैंने बहुत बारीक काट लिया है ताकि जो हमारा मसाला है बहुत ही अच्छा भुन जाए और जो मसाले के जो टेक्सचर है वो बहुत अच्छा रहे। तो इसमें सारा मैंने मसाला डाला। आप मिक्सी में पीसना चाहते हैं तो मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन थोड़ा जब मैं काट कर तड़का बनाती हूँ तो उसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है। मिक्सी वाला भी अच्छा रहता है, लेकिन उसको भूनने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। आप पीस कर बनाइए या काट कर बनाइए, जैसे भी बना सकते हैं। अब इसे हम बहुत अच्छे से ब्राउन करेंगे, एकदम कुरकुरा ब्राउन कर लेंगे।
ये प्याज को चंद मिनट मैंने तेज़ आंच पर चलाया तो हमारे प्याज जो है बहुत अच्छे से कुरकुरे हो गए। अब मैं इसमें टमाटर ऐड कर रही हूँ जो हमने मिक्सी में पीस लिए हैं। तीन टमाटर अच्छे लाल पके हुए और इसमें मैंने पीस कर ऐड किए हैं। दोस्तों, टमाटर को भून लीजिए और साथ ही इसमें अब हम सूखे मसाले ऐड करेंगे, यानी कि नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, जो बेसिक मसाले रहते हैं जब भी हम कोई सब्ज़ी पकाते हैं। लाल मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। देखिए, धनिया पाउडर है, ये थोड़ा दरदरा है क्योंकि मैंने इसे घर पर ही पीसा है, इससे सब्ज़ी का स्वाद अच्छा रहता है ताज़ा धनिया पीस कर ऐड करने से। और थोड़ा नमक ऐड कीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ ही हल्दी ऐड कर रहे हैं। तो ये बेसिक मसाले हमने ऐड किए, हम इन्हें टमाटर के साथ भूनेंगे। टमाटर भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लेते, दो से चार मिनट भून लीजिए ताकि जब हम इसमें जिमीकंद डालें तो हमारे टमाटर का मसाला अच्छे से अच्छे से पक चुका हो। देखिए हमारे टमाटर बहुत अच्छे से भुन गया, कितना अच्छा कलर आया। ये बेसिक मसाला रहता है, आप कोई भी सब्ज़ी बना रहे हैं ना, इस मसाले में डाल दीजिए, मज़ा आ जाएगा खाने वाले को। अभी तो फ़िलहाल जिमीकंद पका रही हूँ, तो देखिए मैंने तल कर रखा था और तलते तलते ही काफ़ी हद तक ये गल चुका है। आप एक टुकड़ा खा कर देख सकते हैं, आपको एहसास हो जाएगा कि ये कितना गला है। तो अब मैं इसे थोड़ा सा भूनूंगी, दो मिनट, ज़्यादा हमने ड्राई नहीं करना, बस दो मिनट भून लीजिए। जिमीकंद भुन गया, अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। सादा पानी है, मैंने मिक्सी जिसमें टमाटर पीसे थे उसमें पानी डाला है। मैं थोड़ी ड्राई रख रही हूँ सब्ज़ी, तो इसमें आपका पानी का कोई रूल नहीं है, हमने इतना ही डालना है। अगर आप सब्ज़ी थोड़ी नरम बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा पानी ऐड कीजिए। मैं थोड़ी थिक बना रही हूँ सब्ज़ी, मसालेदार बना रही हूँ थिक ग्रेवी के साथ। तो मैंने इसमें दो कप के करीब पानी ऐड किया है। अब मैं इसे ढककर प्रेशर कुक करूँगी पाँच से दस मिनट के बीच, इतना ही काफ़ी रहेगा। देखिए प्रेशर कुकर का मैंने ढक्कन लगा दिया है, आँच को मैंने बिल्कुल कम कर दिया है। कम आँच पर आप इसे कम से कम पाँच मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट पकाइए। इतनी देर में जिमीकंद जो है सारे फ्लेवर्स एब्जॉर्ब कर लेगा, मसाला अच्छे से रच जाएगा, हमारी सब्ज़ी जिमीकंद की मसालेदार बिल्कुल बढ़िया सी बनकर रेडी हो जाएगी। आप जिसे भी खिलाएंगे वो आपसे रेसिपी मांगेंगे। तो देखिए पिछले दस मिनट से हमारी सब्ज़ी पक रही थी, मैंने स्टीम रिलीज़ किया कुकर की और गैस भी बंद कर दिया। अब चलिए ढक्कन हटाकर देख ही लेते हैं हमारी सूरन की सब्ज़ी कैसी बनी है, मसालेदार सूरन। देखिए सब्ज़ी तो देखने में बहुत ही बेहतरीन लग रही है। सब्जी पक चुकी है, सूरन अच्छे से गल चुका है और मसाला भी बहुत अच्छे से रच गया है। बस मैं थोड़ा सा इसमें गरम मसाला ऐड करूँगी, आपको हरा धनिया रखा है तो वो भी काट कर ऐड कीजिए। एक टीस्पून मैं गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, अच्छे से मिक्स करूँगी और गर्मा गर्म सब्जी को सर्व कर दूँगी। आप चपाती नरम नरम रोटियाँ बनाइए ताज़ी गर्मा गर्म, उसे आप पड़ोसी सब आपको कहेंगे बार बार बनाने को ये सब्ज़ी। आप इसे सब्ज़ी को ज़रूर बनाइए। तो देखिए हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है, मसालेदार, और सूरन सच में खाने में बहुत लजीज रहता है। इसका टेक्सचर खाने में बहुत ही स्मूथ और क्रीमी रहता है। आप रोज़ की वही सब्जियां खाकर बोर हुए ना, तो ये सब्ज़ी ज़रूर पकाइएगा। लोग इसकी शक्ल देखकर कच्चा जब होता है ना तो भाग जाते हैं, कैसे पकेगा कैसे कटेगा। काटने में बड़ा इजी होता है, बहुत सॉफ्ट होता है, काटने में भी मुश्किल नहीं होती। काटिए, धोइए और पका लीजिए। मेरी तो सब्ज़ी बन गई है, मैं तो खा लूँगी। आपको रेसिपी अच्छी लगी आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।